नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSMPG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने एक नई सीरीज की शुरुआत की थी अपने चैनल पर, जिसका नाम था Mapping:Continent-African and Asian Countries, ठीक है। और Mapping:Continent-African and Asian Countries के अंतर्गत हमने सबसे पहले अपनी पृथ्वी की स्थिति को देखा था कि हमारी पृथ्वी कहाँ पर है, ठीक है। इसके अंतर्गत हमने आपसे बात की थी कि सबसे पहले आपका एक है जिसे हमने बोला था सुपर यूनिवर्स, ठीक है। इसके बाद कई अरबों यूनिवर्स का जो समूह है वो था आपका सुपर यूनिवर्स, यानी कि सुपर यूनिवर्स में यूनिवर्स समाये हैं कई अरबों, और एक यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड में कई करोड़ों अरबों गैलेक्सी शामिल हैं, ठीक है। इन्हीं गैलेक्सी में से मान लीजिए ये सारी बहुत गैलेक्सी हैं, तो इन गैलेक्सियों में करोड़ों अरबों स्टार्स शामिल हैं, ठीक है। और इन्हीं में से मान लीजिए ये आपकी एक गैलेक्सी है, तो ये हमारी गैलेक्सी है जिसमें हमारा सौर मंडल है, तो इसे हम कहते हैं सोलर सॉरी मिल्की वे, ठीक है, मिल्की वे के नाम से जाना जाता है। और इसी मिल्की वे में इसी मिल्की वे में आपका अपना सौर मंडल है यानी सोलर सिस्टम है, ठीक है। और अगर हम सोलर सिस्टम को अब थोड़ा जूम करें, अगर मान लीजिए ये सोलर सिस्टम है, तो इसी सोलर सिस्टम में आठ प्लैनेट हैं आपके, ग्रह हैं, ठीक है। ये मान लीजिए प्लैनेट हैं आपके, तो इन्हीं आठ प्लैनेट में, ये जो आठ प्लैनेट हैं इसी में से एक आपका ग्रह है जिसका नाम है अर्थ, ठीक है। अब मान लीजिए ये अर्थ है आपका, तो इस अर्थ में सात महाद्वीप हैं आपके, यानी सेवन कॉन्टिनेंट हैं, और पांच महासागर हैं यानी कि ओशन है, ठीक है। इतना हमने यहाँ तक आपसे चर्चा की थी, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और बात करते हैं इसके आगे, ठीक है। अब हम एक एक महाद्वीप को देखेंगे और महाद्वीपों के अंतर्गत आने वाले देशों को देखेंगे। दोस्तों, जब आपको देशों को याद करना होता है तो आप एक साथ पूरे देश, महाद्वीप के देशों को याद नहीं कर सकते। तो अब मान लीजिए आपका ये महाद्वीप है अगर, तो इसको आप पांच पार्ट में बांट सकते हैं। ये आपका मिडिल हो गया यानी सेंटर, ये आपका ईस्ट हो गया, ये आपका नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया और ये आपका वेस्ट हो गया। तो जब आप इस पांच तरीके से देशों को याद करने की कोशिश करते हैं तो ये आपको आसानी से याद हो सकते हैं, ठीक है, या हो जाते हैं। तो चलिए हम इसी ट्रिक को अपनाते हैं और देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अफ्रीका महाद्वीप की, और अफ्रीका महाद्वीप को अलग-अलग हिस्सों में बांट करके उनके देशों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम पश्चिमी अफ्रीका। पश्चिमी अफ्रीका में दोस्तों 16 देश आते हैं आपके। कितने देश हैं पश्चिमी अफ्रीका में? आपके 16 देश हैं। और अफ्रीका में टोटल देशों की संख्या आपकी चौवन है। और ये चौवन वो देश हैं जो कि संयुक्त राष्ट्र के सदस्य हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो पश्चिमी अफ्रीका में 16 देश हैं, वो कौन-कौन से देश हैं? सबसे पहले आपका बुर्किना फासो, जहाँ पे एक नंबर पड़ा हुआ है वो आपका बुर्किना फासो है। ये दोस्तों आपका बुर्किना फासो है। दूसरे नंबर पर है बेनिन, तो दो नंबर कहाँ पर है? दो नंबर आपका ये रहा, तो बेनिन ये है। इसके बाद है टोगो, तीसरे नंबर पर टोगो है, यानी बेनिन के पश्चिम में टोगो है। चौथे नंबर पर घाना है, टोगो के पश्चिम में घाना। इसके बाद पाँचवें नंबर पर है आइवरी कोस्ट, घाना के पश्चिम में है Ivory Coast. Liberia, Ivory Coast के पश्चिम में है लाइबेरिया, ये आपका लाइबेरिया है। इसके बाद है सातवें नंबर पर सिएरा लियोन, यानी लाइबेरिया के बगल में है सिएरा लियोन। आठवें नंबर पर है गिनिया, सिएरा लियोन के पश्चिम में गिनिया है, ठीक है। और देखते हैं आगे, नौवें नंबर पर है गिनी बिसाऊ, गिनिया के ही पश्चिम में गिनी बिसाऊ है आपका नौवें नंबर पर, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे गिनी बिसाऊ है। दसवें नंबर पर है सेनेगल। सेनेगल दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये एक देश के अंदर है, ठीक है, एक देश के, सॉरी, जो सेनेगल है दोस्तों वो आपका ये दसवें नंबर पर है। इस सेनेगल के अंदर एक देश है जिसका नाम है गाम्बिया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। ये छोटे-छोटे देश हैं, इनमें आपको बार-बार कोशिश करनी होती है तभी आपको ये याद हो पाते हैं, ठीक है। हमने 16 देशों की बात की है तो अभी तक हमारे ये 10 देश हुए। इसके बाद है मॉरिटानिया, मॉरिटानिया आपका ये है। नाइजर, नाइजर दोस्तों आपका ये है। नाइजर और नाइजीरिया दोनों अलग-अलग हैं, ये आपको याद रखना है। नाइजर ऊपर है और नाइजीरिया आपका नाइजर के नीचे है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है केप वर्डे। केप वर्डे आपका एक द्वीपीय देश है, ये आपको छोटे छोटे डॉट दिखाई रहे दे रहे होंगे दोस्तों। ये डॉट ही एक देश है जिनका नाम है केप वर्डे, ठीक है। इसके अलावा माली और गाम्बिया। माली दोस्तों आपका ये रहा और गाम्बिया हमने अभी आपको बताया ये सेनेगल देश के अंदर है। ये आपको छोटा सा डॉट दिखाई दे रहा है, ये आपका गाम्बिया देश है, ठीक है। तो ये पश्चिमी अफ्रीका के देश हैं जिसके अंतर्गत 16 देश आते हैं आपको, तो ये आपको याद रखना है और इसे आपको बार-बार प्रैक्टिस करनी होगी तभी आपको ये याद हो पाएंगे, ठीक है। इसके बाद है दोस्तों उत्तरी अफ्रीका। उत्तरी अफ्रीका के अंतर्गत 8 देश आते हैं, ठीक है। और वो 8 देश कौन-कौन से हैं ये आपको याद रखना है। इसके पहले हम बता दें कि उत्तरी अफ्रीका के उत्तर में जो सागर पड़ता है उसे हम भूमध्य सागर यानी मेडिटेरियन सी कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये यहाँ पर आपको ब्लैक सी यानी काला सागर दिखाई दे रहा है। ये कैस्पियन सागर है जो कि एशिया में पड़ता है। ये गल्फ ऑफ अदन है, अदन की खाड़ी। ये रेड सी है यानी लाल सागर है, ठीक है। ये गल्फ ऑफ ओमान है यानी ओमान की खाड़ी है और इसे हम कहते हैं फारस की खाड़ी। यहाँ पे है फारस की खाड़ी, तो ये भी आपको याद रखना है। ये आपका अटलांटिक महासागर है, ठीक है। ये आपका हिंद महासागर है, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए बात करते हैं उत्तरी अफ्रीका के जो 8 देश हैं। ये आपका वेस्टर्न सहारा है। उत्तरी अफ्रीका के अंतर्गत जो पहला देश है आपका वो है पश्चिमी सहारा। ये है दोस्तों आपका पश्चिमी सहारा। इसके बाद है अल्जीरिया, ये रहा आपका अल्जीरिया। इसके बाद है लीबिया, लीबिया आपका ये है। सूडान, सूडान दोस्तों ये है आपका। मोरक्को, मोरक्को आपका ये है, ठीक है। ये सब देशों की लोकेशन दोस्तों आपको याद रखनी है। वेस्टर्न सहारा हो गया, मोरक्को हो गया, अल्जीरिया, लीबिया और सूडान हो गया। इसके बाद है ट्यूनीशिया, ट्यूनीशिया आपका ये है, ठीक है। इसके बाद मिस्र, मिस्र आपका ये है। दक्षिणी सूडान आपका ये है, ठीक है। तो 8 जो उत्तरी अफ्रीकी देश हैं वह ये आपको नाम यहाँ पर मेंशन कर दिए गए हैं। दोस्तों बाद में हम इन सभी देशों की राजधानियों को भी जानने की कोशिश करेंगे, यानी देश और राजधानी हम अलग से देखेंगे। यहाँ पे हम केवल देशों को, देशों की लोकेशन आपको बता रहे हैं, कौन सा देश कहाँ पर है। तो अभी तक हमने बात कर ली आपसे पश्चिमी अफ्रीका के देशों की जो कि 16 देश थे और उत्तरी अफ्रीका के देशों की जो कि 8 देश थे।
चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं मध्य अफ्रीका। मध्य अफ्रीका के अंतर्गत दोस्तों नौ देश आते हैं आपके, और वो कौन-कौन से देश हैं? मध्य अफ्रीका के अंतर्गत जो देश आते हैं वो कौन से हैं? नौ देश। सबसे पहले है चाड, तो चाड देश ये रहा आपका। मध्य अफ्रीकी गणतांत्रिक, मध्य अफ्रीकी गणतांत्रिक यानी सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक आपका ये है। विश्वतीय गिनी की बात करेंगे तो यहाँ पर इक्वेटोरियल गिनी करके दिया हुआ है, ये छोटा सा देश है आपका, ठीक है, इक्वेटोरियल गिनी, आप ऐसे जूम करके भी देख सकते हैं, ये है आपका इक्वेटोरियल गिनी, ठीक है। इसके बाद एक और छोटा सा देश है यहाँ पे जो कि आपका द्वीपीय देश है, ठीक है, जिसका नाम है साओ टोमे एंड प्रिंसिपी। तो ये आपको याद रखना है, द्वीपीय देश है। अफ्रीका में अभी तक दो द्वीपीय देश मिल चुके हैं आपको, पहला था केप वर्डे और दूसरा है आपका साओ टोमे एंड प्रिंसिपी, ठीक है। इसके बाद है आपका अगला देश है कैमरून, ठीक है। कैमरून के बाद है आपका डेमो, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, यानी कि कांगो जनतांत्रिक देश, कांगो जनतांत्रिक देश आपका ये है। इसके अलावा एक है आपका कांगो, ठीक है, और ये है आपका अंगोला और ये है आपका गैबोन। यहीं पर आपके नौ देश दिखाए गए हैं, Chad, Cameroon, Gabon, Congo, Angola, विश्वतीय गिनी, विश्वतीय Guinea, Sao Tome and Principe और कांगो जनतांत्रिक। तो ये आपके मध्य अफ्रीकी देश हैं, ठीक है। इसके बाद करते बात करते हैं हम दक्षिणी अफ्रीकी देशों में, यानी कि जो साउथ अफ्रीका यानी अफ्रीका के जो दक्षिणी हिस्से में है वो कौन-कौन से देश हैं। इसके अंतर्गत दोस्तों पांच देश आते हैं आपके, ठीक है। वो पांच देश कौन से हैं? पहला है आपका नमीबिया, नमीबिया देश आपका यहाँ पर है। बोत्सवाना, नमीबिया के पूरब में बोत्सवाना है। दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका आपका ये रहा, ठीक है। अब आपको दोस्तों दो देश और दिखाई दे रहे होंगे जो कि दक्षिण अफ्रीका देश के अंदर हैं, जैसे कि आपका गाम्बिया जो देश था वो सेनेगल देश के अंदर था। यहाँ पे दो देश ऐसे हैं जो दक्षिण अफ्रीका के अंदर हैं। पहला है आपका लेसेथो, तो लेसेथो आपका ये रहा, और स्वाजीलैंड, स्वाजीलैंड आपका ये है दोस्तों, ठीक है। इसे ईस्वातिनी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपका दक्षिणी अफ्रीकी देश थे। इसके बाद है दोस्तों पूर्वी अफ्रीकी देश। पूर्वी अफ्रीकी देशों की बात करेंगे तो इसमें सोलह देश आते हैं आपके।
ठीक है, सोलह देश आते हैं। वो देश कौन-कौन से हैं दोस्तों? दक्षिणी सूडान के बारे में हम पहले ही बता चुके बता चुके हैं, जो कि उत्तरी अफ्रीका के अंतर्गत हमने बता दिया था आपको। तो ये सोलह देश कौन-कौन से हैं जो कि पूर्वी अफ्रीका के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, पहला है आपका दोस्तों इसमें इरिट्रिया। इरिट्रिया ये है आपका। यहाँ पे हम बता दें दोस्तों कि यहाँ पर एक सागर सागर है जिसका नाम है रेड सी। ठीक है, तो रेड सी के पश्चिम में आपका इरिट्रिया देश है। और यहाँ पर एक छोटा सा देश और दिखाई दे रहा है आपको जिसका नाम है जिबूती। यहाँ डी से स्टार्ट हो रहा है लेकिन इसका डी साइलेंट रहता है, इसे हम जिबूती बोलते हैं, जिबूती। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। जिबूती के बाद है आपका इथोपिया। इथोपिया के पूर्व में है आपका सोमालिया। ठीक है, सोमालिया और सूडान तो आपका उत्तरी अफ्रीका के अंतर्गत हमने मान लिया था। ठीक है, इसके बाद ये आपका केन्या है। केन्या के पश्चिम में है आपका युगांडा। युगांडा, ठीक है, युगांडा। युगांडा के दक्षिण में है आपका रवांडा। रवांडा आपका ये रहा। रवांडा के दक्षिण में आपका एक छोटा सा और देश है जिसका नाम है बुरुंडी। ठीक है, तो ये आपको क्रम याद रखना है, युगांडा, रवांडा और बुरुंडी। इसके बाद दक्षिण में आपका है तंजानिया। ठीक है, तंजानिया के दक्षिण पश्चिम में आपका है जाम्बिया, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, और जाम्बिया के दक्षिण में आपका है जिम्बाब्वे, ये आपका जिम्बाब्वे है। और पूर्व में आपका जिम्बाब्वे के पूर्व में आपका पड़ता है मोजाम्बिक। मोजाम्बिक देश आपका ये रहा। और दोस्तों जाम्बिया, जिम्बाब्वे और मोजाम्बिक के मध्य में भी एक देश है जिसका नाम है मलावी, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद एक द्वीपीय देश आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है जिसका नाम है मेडागास्कर। ठीक है, और इसके बाद द्वीपीय देशों की बात करेंगे तो ये आपका है सेसेल्स, सेसेल्स और ये है आपका कोमोरोस। ठीक है, तो ये आपके द्वीपीय देश हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप याद करने की कोशिश करोगे तो कोई भी महाद्वीप हो आपको देशों की लोकेशन अच्छे से याद हो जाएगी। यहाँ पर वही लिस्ट दिखाई गई है जो पूर्वी अफ्रीका के अंतर्गत देश आते हैं, जिसमें Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Tanzania, Zambia, Mozambique, Seychelles, Djibouti, Somalia, Uganda, Burundi, Malawi, Zimbabwe, Madagascar और कोमोरोस इसमें देश आते हैं आपके। ठीक है, ये तो आपके अफ्रीकी देश थे। इसके बाद करते हैं हम एशिया महाद्वीप के देशों के बारे में। एशिया महाद्वीप में हमने आपको बताया था कि कितने देश आते हैं, तो 48 देश आते हैं, जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देश भी हैं। ठीक है, तो वही क्रम अपनाते हैं। एशिया को भी हम चार या पांच भागों में बांट के डिवाइड करेंगे। उत्तरी एशिया, ईस्ट एशिया यानी पूर्वी एशिया, दक्षिणी एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य एशिया और पश्चिमी एशिया। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी एशिया। उत्तरी एशिया के अंतर्गत केवल एक देश आता है जिसका नाम है रूस। ठीक है, और यहाँ पे आपको बता दें हम दोस्तों कि रूस एक ऐसा देश है जो दो महाद्वीपों में आता है। ठीक है, और वह दो महाद्वीप कौन से हैं? पहला आपका एशिया है और दूसरा आपका यूरोप है। अब यूरोप के अंतर्गत इसे क्यों माना जाता है? क्योंकि मास रूस की जो राजधानी है वो है आपकी मास्को, और जो मास्को राजधानी है वो यूरोप के अंतर्गत आती है। ठीक है, इसलिए जो रूस का विस्तार है वो दो महाद्वीपों में है, इसीलिए रूस को अंतर महाद्वीपीय अंतर महाद्वीपीय महाद्वीपीय देश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अंतर महाद्वीप, यानी कि ऐसे देश जिनका दो देशों में विस्तार है उन्हें हम अंतर महाद्वीपीय कहते हैं, यानी कि इंटर कॉन्टिनेंटल कंट्री कहते हैं। ठीक है, तो उत्तरी एशिया के अंतर्गत एक देश है। इसके बाद दोस्तों है मध्य एशिया। मध्य एशिया के अंतर्गत आपके पांच देश आते हैं। ठीक है, और वो कौन कौन से हैं पांच देश आपके? कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और तजाकिस्तान। ठीक है, इनकी लोकेशन भी आप देख सकते हैं। ये आपका कजाकिस्तान है, इसके बाद ये है आपका उज्बेकिस्तान, ये आपका है तुर्कमेनिस्तान, ये है आपका किर्गिस्तान और ये है आपका तजाकिस्तान। दोस्तों इन इनको याद करने में थोड़ा कठिनाई होती है क्योंकि इनके नाम एक जैसे ही लगते हैं, तो इनका जब बार बार अभ्यास करेंगे तभी आपको ये याद होंगे। कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के पश्चिम में आपका एक सागर पड़ता है जिसका नाम है कैस्पियन सागर। ये बेसिकली एक झील है जो विश्व की सबसे बड़ी झील है, तो ये भी आपको याद रखना है। ये आपका है अरल सागर। ये भी पूछा जाता है कि अरल सागर किन दो देशों के मध्य है, तो ये कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये पांच देश आपके ये रहे एशिया के। ठीक है, इसके बाद है पश्चिमी एशिया। पश्चिमी एशिया के अंतर्गत दोस्तों आपके 19 देश आते हैं। कितने देश? 19 देश आते हैं आपके। और वो कौन-कौन से देश हैं, यहाँ पे लिस्ट हम दिखा दें आपको। जॉर्जिया, Azerbaijan, Syria, Israel, Jordan, Iraq, Saudi Arab, Manama, संयुक्त अरब अमीरात, Yemen, Armenia, Turkiye, Cyprus, Palestine, Kuwait, Iran, Bahrain, Oman और कतर। अब इन्हीं को हम यहाँ पे लोकेशन भी देख लेते हैं, इनकी इनकी लोकेशन क्या है। ठीक है, ये है दोस्तों आपका जॉर्जिया, ये रहा आपका अजरबैजान। ठीक है, ये बीच में जो देश आपको दिखाई दे रहा है ये आपका अर्मेनिया है। ठीक है, तो तीन देश तो ये हो गए आपके। ये आपका तुर्की है। ठीक है, तुर्की को यानी तुर्की तुर्की देश को भी दोस्तों अंतर महाद्वीपीय देश कहा जाता है, क्योंकि इसका कुछ पार्ट यूरोप के अंतर्गत भी आता है। ठीक है, तो रूस को भी अंतर महाद्वीपीय देश कहा जाता है और तुर्की को भी कहा जाता है। तुर्की के नीचे आपका दक्षिण में ये है आपका सीरिया। ठीक है, सीरिया है और सीरिया के दक्षिण में आपका ये आपका है बेरूत। क्या है आपका? बेरूत। ये भी एक देश है। सॉरी दोस्तों, बेरूत देश नहीं है, बेरूत राजधानी है। आ, इस देश का नाम है लेबनान। क्या नाम है? लेबनान। यानी कि सीरिया के दक्षिण में लेबनान है। लेबनान के दक्षिण में आपका है इजराइल। ये आपका जो देश दिखाई दे रहा है ये इजराइल है। ठीक है, और इजराइल के बाद इजराइल के दोनों हिस्सों में, यानी इस साइड भी और इस साइड भी, यानी पूर्वी और पश्चिमी दोनों भागों में जो देश पड़ता है उसका नाम है पैलेस्तीन। पैलेस्तीन। ये दोस्तों आप हमेशा सुनते रहते हैं कि पैलेस्तीन और इजराइल के मध्य युद्ध होता रहता है, तो यही वो देश हैं। ठीक है, ये आपका इजराइल है और इजराइल के दोनों तरफ यानी पश्चिम और पूर्वी साइड जो देश है आपका वो पैलेस्तीन है। ये भी आपको याद रखना है। इधर आपका दोस्तों एक सागर पड़ता है जिसका नाम है भूमध्य सागर। ठीक है, भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर में एक द्वीपीय देश है जिसका नाम है साइप्रस। क्या नाम है? साइप्रस। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा ये आपका दोस्तों जॉर्डन है। ये जो नीले कलर से दिखाई दे रहा है ये जॉर्डन है आपका। ये आपका इराक है। इराक का नाम आपने सुना होगा क्योंकि जो मेसोपोटामिया की सभ्यता थी वो इराक देश में ही फैली हुई थी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
इसके बाद ये आपका एक देश है जिसका नाम है कुवैत। क्या नाम है दोस्तों? कुवैत। ये आपका कुवैत है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, कुवैत है। और ये जो दोस्तों आपको वाइट कलर से दिखाई दे रहा है, इसे हम फारस की खाड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? फारस की खाड़ी। फारस की खाड़ी में ही कुछ देश हैं, जैसे कि ये आपका एक देश दिखाई दे रहा है, ये है आपका मनामा। क्या नाम है? मनामा, ठीक है। और ये आपका एक देश दिखाई दे रहा है, प्रायद्वीपीय देश, जिसका नाम है कतर। तो ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों बेसिकली जो मनामा है वो एक देश नहीं है, ये राजधानी है। ये जो देश का नाम है इसका नाम है बहरीन। क्या नाम है? बहरीन। ये आपको बहरीन देश दिखाई दे रहा है जिसकी राजधानी मनामा है, ठीक है। इसके बाद एक देश आपका ये दिखाई दे रहा है, ये आपका है संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात, आपने बुर्ज खलीफा का नाम सुना होगा। बुर्ज खलीफा विश्व की सबसे ऊंची जो बिल्डिंग है वो बुर्ज खलीफा है, वो आपकी इसी देश के अंतर्गत आती है, यानी संयुक्त अरब अमीरात के अंतर्गत, ठीक है। और ये जो बड़ा सा देश आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं सऊदी अरब, ठीक है। ये आपका है सऊदी अरब। जो आपको ग्रीन कलर से जितना दिखाई दे रहा है ये सऊदी अरब है, यानी इतना बड़ा है आपका सऊदी अरब। सऊदी अरब में ही आपको पता है मक्का और मदीना स्थान है जो कि पवित्र स्थान स्थान है इस्लाम धर्म के, वो यहीं पर है, ठीक है। इसके बाद एक देश आपका ये है जिसका नाम है ओमान, और एक देश आपका ये है जिसका नाम है यमन, ठीक है। और ये आपको एक नीला कलर का दिखाई दे रहा है देश, यानी कि सीमाएं दिखाई दे रही हैं, इसका नाम है ईरान। अभी हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति का निधन हुआ है हेलीकॉप्टर क्रैश में, तो वो ईरान देश के राष्ट्रपति का ही निधन हुआ है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये तो हो गए पश्चिमी एशिया के देश। अब इसके बाद है आपका दक्षिण एशिया के देश। दक्षिण एशिया के देशों की बात करेंगे दोस्तों तो इसमें आठ देश आते हैं आपके। कितने देश आते हैं? आठ देश आते हैं दक्षिण एशिया। और इन नामों से तो आप भली भांति परिचित होंगे। आठ देश कौन से हैं? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव। ये आपके दक्षिण एशिया के देश हैं, ठीक है। तो और यहाँ पे बता दें कि ये जो सारे देश हैं ये सार्क के सदस्य देश हैं। सार्क यानी South Asian Association Regional Corporation, जिसे आप दक्षेस के नाम से जानते हैं, दक्षेस, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, यानी दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन के अंतर्गत आने वाले यही दक्षिण एशिया के आठ देश हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद है दक्षिण पूर्वी एशियाई देश। दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों की बात करेंगे तो इसमें ग्यारह देश आते हैं आपके, और वो कौन-कौन से देश हैं अगर लिस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको Myanmar, Laos, Cambodia, Singapore, Brunei, Philippines, Vietnam, Thailand, Malaysia, Indonesia और पूर्वी तिमोर। अब हम इसे मैप पर भी देख लेते हैं। ये आपका म्यांमार है, ठीक है। ये आपका वियतनाम है पूरा यहाँ से यहाँ तक। ये आपका लाओस देश है, लाओस, ठीक है। ये आपका है थाईलैंड, यहाँ से लगा करके ये पूरा थाईलैंड है आपका, ठीक है। ये आपका जो ब्लू कलर से दिखाई दे रहा है ये मलेशिया है, ठीक है। अब आपको दोस्तों ये याद रखना है कि जो मलेशिया देश है उसका कुछ पार्ट इस हिस्से में भी आता है, यानी कि ये जो आपको द्वीप दिखाई दे रहा है इस द्वीप में तीन देशों के हिस्से आते हैं। एक तो मलेशिया का हिस्सा हो गया आपका, ये आपका इंडोनेशिया का हिस्सा है, और यहाँ पर एक छोटा सा देश है जिसका नाम है ब्रुनेई। तो इस द्वीप पे तीन देशों के हिस्से हैं, ठीक है। और जो इंडोनेशिया है आपका, ये जो पीले कलर से जितना भी दिखाई दे रहा है ये पूरा का पूरा इंडोनेशिया है, ठीक है। ये एक छोटा सा देश है जिसका नाम है ईस्ट तिमोर, यानी कि पूर्वी तिमोर देश है ये, ठीक है। और ये आपका जो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं फिलीपींस, ठीक है। तो ये आपके दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं जो कि ग्यारह देश हैं, ठीक है। आपने एक दोस्तों नाम सुना होगा आसियान, ठीक है। आसियान के अंतर्गत यही सारे सदस्य देश हैं आपके, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है पूर्वी एशियाई देश। पूर्वी एशियाई देशों की बात करेंगे तो पूर्वी एशियाई देश के अंतर्गत छह देश आते हैं, और वो छह देश कौन से हैं? आपका है मंगोलिया, उत्तरी कोरिया, जापान, चाइना, दक्षिण कोरिया और ताइवान। अब हम इसे मैप पे भी देख लेते हैं।
ये है आपका मंगोलिया, ये आपका चाइना है, इसके बाद ये उत्तरी कोरिया है, दक्षिण कोरिया, ये आपका जापान है, ये आपका ताइवान है। ठीक है, ताई ताइवान यूएनओ का सदस्य देश नहीं है। क्यों? क्योंकि यूएनओ इसे चाइना के अधिकार क्षेत्र में मानता है। ठीक है, चाइना के अधिकार क्षेत्र में एक और देश है जिसका नाम है हांगकांग। यहाँ पर एक देश पड़ता है दोस्तों, इसका नाम है हांगकांग, हांगकांग। ठीक है, और ये आपको एक छोटा सा दे, दिखाई दे रहा है, इसे हम कहते हैं मोनाको। सॉरी, ये जो छोटा सा दिखाई दे रहा है ये एक भी एक देश है जिसका नाम है मकाऊ। क्या नाम है? मकाऊ। ठीक है, तो ये छोटे-छोटे देश हैं, चूँकि ये चाइना के अंतर्गत आते हैं इसलिए इन्हें देशों का दर्जा नहीं दिया जाता, लेकिन फिर भी ये प्रयासरत हैं स्वतंत्र होने के लिए। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। आज हमने आपसे बात की कुछ महाद्वीपों का, महाद्वीपों के देशों के बारे में, जिसमें हमने देखा पश्चिमी अफ्रीका के देश जिसमें 16 देश आते हैं आपके। ठीक है, इसके बाद उत्तरी अफ्रीका के देश जिसमें 8 देश आते हैं। इसके बाद है मध्य अफ्रीकी देश जिसमें 9 देश आते हैं आपके। इसके बाद है दक्षिण अफ्रीकी देश जिसमें 5 देश शामिल हैं। इसके बाद है पूर्वी अफ्रीकी देश जिसमें 16 देश आते हैं आपके। ठीक है, इसके बाद एशिया की बात करेंगे हम तो उत्तरी एशिया के अंतर्गत एक देश आता है जो रूस है। मध्य एशिया के अंतर्गत 5 देश आते हैं। पश्चिमी एशिया के अंतर्गत 19 देश आते हैं आपके। ठीक है, दक्षिण एशियाई देशों की बात करेंगे तो इसमें आपके 8 देश आते हैं, जिसमें अपना भारत भी दक्षिण एशियाई देश है एक। ठीक है, इसके बाद दक्षिण पूर्वी पूर्वी एशियाई देशों की बात करेंगे तो इसमें 11 देश आते हैं आपके, और वहीं पूर्वी एशियाई देशों की बात करेंगे तो ये 6 देश आते हैं इसमें। ठीक है दोस्तों, तो आज के वीडियो में यहीं तक। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य महाद्वीप और उनके देशों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।